हम सब जानते हैं राज कबूर सहाब रेशिया में बहुत फेबस थे एक शो के लिए राज सहाब और उनके साथ महेंदर कबूर साहब और और भी कहीं गायक गये थे राज सहाब ने महेंदर कपूर जी से पूछा क्या में ले थोड़ा सा हर्मोनी बजा दोगे तुम तो महेंदर जी ने कहा हाँ हाँ मैं बिल्कुल बजा दूँगा राज सहाब ने मुकेश सहाब के दो चार गीत गाए और रेशियन ओडियन्स जूम थी अब उसके बाद महेंदर कपूर सहाब के बारी आई तो महेंदर कपूर जी ने नीले गगन के तले ये गाना रेशियन में ट्रांसलेट करके गाया तो रेशियन ओडियन्स जूम उठी ना जूठी और महेंदर कपूर सहाब के नारे देने लगी अब राज सहाब जो भी अभी अंदर गए थे सोचने लगे इतना फेमस कौन हो गया है यहाँ पर और स्टेज पर आये विंग में से उन्होंने देखा कि ये नारे बाज़ई महेंदर कपूर सहाब के लिए हो रही है तो कहने लगे एक कपूर ही दूसरे कपूर को टक कर दे सकता है में इंदर कपूर सहाब का याग लागी कुम्राह फिल्म का है सुन रहे हैं अब जी जी से सॉरे बाज़ई चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनो चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनो ना मैं तुम से कोई उम्मीद रखो दिल नभाजे की ना तुम मेरे तरफ देखो घलत अंदाज नजरों से ना मेरे दिल की धड़कन लड़ड़ाए मेरी बातों में न जाहिर हो तुम्हारे कश्म कश्का राज नजरों से चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनो चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनो तुम्हें भी कोई उल्जन रोकती है पेश कदमी से मुझे भी लोग कहते हैं कि ये जल्बे पराए हैं मेरे हमरा भी रुस्वाया है मेरे माजी की तुम्हारे साथ ही घुजरी हुए रातों के साए हैं चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनों तारुप रोग हो जाए तो उसको भूलना बहतर तालुक बोज बन जाए तो उसको पोड़ना अच्छा वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना ना हो मुंकिन उसे एक खूब सुरत मूर देकर छोड़ना अच्छा चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनों चलो एक बार फिर से अज नभी बन जाए हम दोनों चलो एक बार